मताता सुची के अध़क्ता कर रहे हमारे बड़े भाई मुलाना अब्दूर शलीम साहब इस मन पर उपचे हमारे जिटने भी लोग हैं मैं उनको इस मताता सुची के मारुभाद आर्दी कविनलमन श्रागत अधाव शलाम करता हुआ शाथियों हमारे जो पुर्ण के मता आपको पुरे तफ्सीर से बता कुए हैं कि मताता सुची क्या होता है मताता सुची वो होता है कि जो हम अगर मताता सुची में अगर मेरा नाम नहीं है हम एक एक लोगों को अभीकार और पत्तब है कि भीया हमारे पर्खंड से हमारी जाओंगे हमारी आख प्रोज के लोग मास्टर साहँ होंगे या अंगर्वारी शेटका होंगे जो आपके परते एक मूट में दिया लेका काम करता होगा मैं आपको ध्याना कि इसका लगा चारा हूँ जिताम मैंने प्रखंड में कास्वतादी कारी पिस में कि सब तल की बैज़कों वा था और मैं भी उस बैज़क में समुझे थे और हमको बोले कि देखे शबी दल के लोग जहें कोई भी दल में हो शबी लोग के दल प्रखंड विकार प्रदाभी कारी के साथ बैठक लिया गया था और बोले के कि आपके प्रखंड में और आपके जितने भी बुठ होंगे उसके पर आठ वेज़के लेकर चार वज़े तक भी लोग काम करेगा उसके बाद जम्ता को जागुत अभ्यान के लेंगे और धर बर जाके फूटना करेंगे या आपके नाम भूरा है या नहीं भूरा है और अगर नहीं भूरा है तो आप सीधे कंप्लेंट प्रखंड विकास्तादी कारी को दे कि बिये लोग मुझे नाम नहीं जोटते हैं मुझे फूट पर नहीं रहते हैं वो सीधे सफंड होगा ये बहुत बड़ा बदाता सुची का काम भारत वर्ष की नागरिक एक एक लोगी जोटना है जो अथारा वर्ष के हैं जो ठूट गए है जो बाहर है वाव ये लोग आकर के आपके धर से नाम जोटने का काम करेंगे हमारे पुरे तफ्सीर से आप लोगे बता दिये हैं कि भाई आज जो हम लोग का देश बहुत चदार हालत में तर रही है और जब तक हम लोग जागेंगे नहीं फूरा का संपती हमारे वापस नहीं जाने वागा है आप दमांग लोगों को एक संकाप लेना पड़ेगा कि मैरे भाउस करनागरिक हूँ और मैं भी अपना कतब को मिवा करने का काम करूँगा आप तो कभी टात और दमाद के नाम पर भोठकने का काम दिया आप ने कभी किसी मिनेता से सवाल कि कि मैं आपको जो भोठ देता हूँ हमारे गाउप कस्वे गरी कुड़े या वाज सुने के लिए आप देगाउं में आते हैं नहीं एक भी लोग जवाब सवाल नहीं करते हैं और सीधी आते हैं तो किसी के नाम पर किसी के नाम पर भोठ दे लेते हैं और वो अपने जाकर के राज शिहांसरों बैट आते हैं और अपना कम से कम पांच साल पूडी बना लेते हैं किसी करीब लोगा को सुने वारा कोई नहीं है मैं आप लोग को ये धियान बताना जा रहा हूँ कि आज कुछ आज में क्या हाल है जाकी ओजाके जो बुझात रहे हैं कोई भी आज में रहता हो जहारी हो और उतर परदेश के लोगों से दाके पुछे पुछे कि ख़देर के मारता है क्यों मारता है और वही बुझात का पठान मंद्री नरेज मोजी हमारे देश परकवजा किया हुआ है क्यों मोड़ दाग नाम पदाल मंद्र मजीद के नाम पर भोड़ को लेते हैं और हमारे करीब दुरुआ जाकरे पुछाद में जो काम करते हैं उस वो ख़देर के मारते हैं क्यों भी आज कम से कम यह जवाब क्यों है आप लोगेंगे क्यों बढ़ावी बात की होनी चाहिए एक तकी फ़दे देनी चाहिए दोसरी बात है तुमाले एक आप्वी यगर गलत करता कम राता है एक ही फ़दी या हमारे मान ने सांसर बहुदे चालेंगे के बुजाद के थे और मिहारी हो क्या उत्तर बर्दास के लोगों को फोट फोट करके अप्रेजन समा लगाए और कहा कि अगर तुमको दिक्रत है हम तुमारे साथ है अगर है अगर आपकी माई के तागत हमें हाथ लगा के दिखे वो भी त्रा सांसर बपु यादा और इस बच्ची के साथ तो दा बच्ची बच्ची के साथ वहाँ बलब्तान हुआ दहा वही जिहारी वही मद्वनी दिखा वज़ेपुरा का सांसर राजेश तंजरु पपु यादव एक याक्मन वज़ेदे का काम किया है तो मैं कहूँगा कि आप लोग के सामने सब कुछ है आप लोग ही कंसरोग है जो सही आप पर का है आप उसमों समर्चन कर दिजिए और उनकों जिवा करके अपने राज्से देजिए वही आपका रह्मा बन सकता है